हेलो दोस्तों, नमस्कार। smkc चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया है जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। FREE Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो चले दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो ठीक है दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों फिलहाल अगर हम लोग बात करें तो हमारे बाजार के लिए एक नया न्यू टॉपिक यहाँ पे मिल चुका है। ठीक है, अभी न्यू टॉपिक हमारे बाजार के लिए मतलब क्या है, तो दोस्तों आप सभी लोगों को पता है कि शेयर बाजार की अगर हम लोग बात करें, ठीक है, अभी कुछ खबरें ऐसी रहती है कि पूरे दुनिया भर के बाजार में हम लोग को उसका इंपैक्ट देखने को मिल जाता है। ठीक है, बट कुछ खबरें ऐसी होती है दोस्तों जो कि सिर्फ हमारे बाजार के ही ऊपर उसका इंपैक्ट देखने को मिलेगा, जिसको हम लोग इंटरनल इश्यूज भी यहाँ पे बोल देते हैं। और कुछ ऐसी एक नई बात फिलहाल तो बाजार को यहाँ पे मिल चुकी है, वो कौन सी है? यस, भारत एंड Canada के बीच में जो हम लोग कॉन्फ्लिक्ट देखने को यहाँ पे मिल रहा है। ठीक है, तो ये नया एक टॉपिक देखने को यहाँ पे मिल रहा है। एंड ये जो टॉपिक है, अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, ठीक है, इसकी जो शुरुआत है वो Canada ने यहाँ पे की है, हर किसी को यहाँ पे पता ही है। एंड अगर देखा गया तो पॉलिटिक्स के हिसाब से ये चीज़ें चलेगी तो ठीक रहेगा। बिजनेस के ऊपर अगर ये चीज़ें चली जाती है, ट्रेड के ऊपर अगर चीज़ें चली जाती है, तो आपको पता ही इसमें दोनों देशों का यहाँ पे नुकसान यहाँ पे हो सकता है। क्योंकि मैंने इसके रिलेटेड आपको रिपोर्ट भी बताई थी कि इंपोर्ट एक्सपोर्ट की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो दोनों देश एक दूसरे को बिल्कुल सेम क्वांटम का हम लोग को सामान बेचते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं। मतलब अगर हम लोग बात करें, अगर हम लोग Canada से अगर चार बिलियन डॉलर का अगर सामान अगर हम लोग खरीदते हैं तो हम लोग बेचते भी उनको इतना ही है, चार बिलियन डॉलर के आसपास। सो दोनों देशों के बीच में जो हम लोग को बिजनेस भी होते हुए देखने को मिल रहा है बिल्कुल सेम है, नेक टू नेक। ठीक है, तो अगर इसमें देखा गया तो अगर ये एक दूसरे के ऊपर रेस्ट्रिक्शंस डालते रहेंगे तो दोनों के ऊपर हम लोग को ये नुकसान देखने को मिलेगा। और जैसे कि आपको बताया दोनों के झगड़े में कोई तीसरा फ़ायदा उठाकर चला जाता है। सो फिलहाल अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो बिजनेस के ऊपर रिस्ट्रिक्शन से रिलेटेड अभी तक तो कोई खबर सामने यहाँ पे नहीं आई थी, बट दोस्तों इसकी शुरुआत यहाँ पे हो चुकी है। सो शुरुआत की अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो यहाँ पे आनंद महिंद्रा जी, कोई इंट्रोडक्शन की ज़रूरत यहाँ पे है नहीं, ठीक है, बहुत ही ज़बरदस्त पावरफुल व्यक्ति आप सभी लोगों को पता ही है। सो देखा गया दोस्तों तो mahindra and mahindra group ने इसकी यहाँ पे शुरुआत कर दी है। सो आप देख सकते हैं mahindra and mahindra का जो Canada बेस हम लोगों को जो एसोसिएट फर्म देखने को मिल जाता है, ठीक है, उनके साथ जो इनका टाइप था, बिजनेस था, वो उन्होंने क्या कर दिया, वाइंड अप कर दिया। यस दोस्तों, उन्होंने खुद से ही वॉलंटरीली यहाँ पे इसका वाइंड अप यहाँ पे कर दिया है। तो mahindra ग्रुप की अगर हम लोग बात करें, mahindra and mahindra लगभग 11% के आसपास स्टेक हम लोग को देखने को मिलता था। वहाँ की जो कंपनी थी रेसन एरोस्पेस कॉर्पोरेशन की अगर हम लोग बात करें, ठीक है, तो उन्होंने बोल दिया कि भाई हमें वाइंड अप करना है, हमें आपके साथ यहाँ पे कंटिन्यू करना नहीं है। और ये सिर्फ बोलने वाली बात नहीं दोस्तों, अगर आप यहाँ पे देखोगे तो एक्सचेंज के ऊपर यस आप चाहो तो इस चीज़ को यहाँ पे पढ़ सकते हो, पीडीएफ भी यहाँ पे अवेलेबल है, ठीक है। ड्यूरिंग the market ही हम लोग को एक खबर देखने को मिली एंड आज ही के दिन ये हम लोगों को mahindra and mahindra ने क्या कर दिया, एक्सचेंज को एंड सेबी को इन्फॉर्म यहाँ पे कर दिया है। ऑब्वियसली जैसे ही हम लोग को एक खबर देखने को मिली तो mahindra and mahindra का शेयर वैसे तो बाजार में गिरावट ही थी, कमजोरी थी, बट यहाँ पे तीन परसेंट की गिरावट भी हम लोगों को देखने को यहाँ पे मिल रही है।
ठीक है, तो जैसे कि मैंने आप लोगों को कहा कि इसकी शुरुआत अभी हम लोग को होते हुए देखने को मिल चुकी है। सो अभी Canada की ओर से कोई चीज़ यहाँ पे होगी नहीं होगी वो भी एक देखने वाली बात यहाँ पे बनती है। हमारे हाथ में तो कुछ भी नहीं है, हम तो ऑडियंस है यहाँ पे खेलने वाले, तो ये बड़े प्लेयर्स यहाँ पे खेलने वाले हैं। बट ओवरऑल अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो india का भी जो इन्वेस्टमेंट है, हमारा भी जो इन्वेस्टमेंट है Canada में वो भी बहुत तगड़ा है, चालीस हज़ार करोड़ के आसपास देखने को मिल जाता है। ठीक है, एंड Canada की भी अगर हम लोग बात करें तो सबसे इंपॉर्टेंट अगर कोई चीज़ है तो कैनेडियन पेंशन फंड की बात करें तो उनका भी बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट हमारे भारत देश में देखने को यहाँ पे मिल जाता है। लिस्टेड कंपनीज में भी है, अनलिस्टेड कंपनीज में भी है। ठीक है, तो ये इस चीज़ के चलते अभी क्या रहेगा, इसके ऊपर हर किसी का फोकस रहने वाला है। बात यही तक सीमित नहीं है दोस्तों, जैसे कि आपको पता ही है हमारे भी बहुत सारे बड़े-बड़े कंपनीज Canada में यहाँ पे बिजनेस करते हैं। ठीक है, लिस्ट निकाली जाए तो बहुत सारे कंपनीज देखने को यहाँ पे मिल जाएगी। अभी महिंद्रा एंड महिंद्रा ने तो अपना बिजनेस यहाँ पे एक जो चल रहा था वो तो उन्होंने शटडाउन यहाँ पे कर दिया है। उसके बाद अगर देखा गया होगा दोस्तों तो यस, दो दिग्गज आईटी कंपनीज, उनके ऊपर भी अभी पूरा बाजार फोकस रखने वाला है कि क्या वो कोई डिसीजन लेंगे नहीं लेंगे, वो तो देखने वाली बात यहाँ पे बनती है। पर वो दो दिग्गज कंपनियाँ कौन सी है तो दोस्तों एक है Wipro. यस दोस्तों, Wipro की अगर हम लोग बात करें तो Canada में इनका बहुत बड़ा बिजनेस हम लोग को देखने को मिल जाता है। एंड साइमल्टेनियसली दूसरी आईटी दिग्गज कंपनी की अगर मैं बात करूँ तो वो है Infosys. यस दोस्तों, Infosys एंड Wipro की अगर हम लोग बात करें, ये दोनों कंपनी का हम लोगों को Canada में भी अच्छा खासा बिजनेस देखने को यहाँ पे मिल जाता है एंड इनके चलते बहुत सारे लोगों को वहाँ पे जॉब भी मिलती है। ठीक है, तो अभी ये देखने मतलब देखने वाली बात, मतलब कोई किसी ने किसी को फोर्स नहीं किया है, बट येस इन दोनों स्टॉक्स के ऊपर अभी अच्छा खासा बाजार का फोकस यहाँ पे रहेगा कि क्या ये कोई अपडेट लेकर आते हैं या नहीं। इसी चीज़ के चलते अगर आप चाहो तो Wipro का एडीआर जो रहेगा या फिर Infosys का जो एडीआर रहेगा उसके ऊपर भी फोकस रख सकते हो। मतलब हम कह सकते हैं कि मैक्सिमम इन स्टॉक्स को हम लोग क्या कर सकते हैं, रडार के ऊपर यहाँ पे रख सकते हैं। हमारा बाज़ार जब चलेगा, ठीक है, तब हमारे मार्केट में इनके शेयर्स को हम लोग देखेंगे। जब हमारा बाज़ार बंद हो जाएगा तो अमेरिकन बाज़ार में इनके जो एडीआर है उनको हम लोग चेकआउट कर यहाँ पे करते रहेंगे। मतलब अगर मान लीजिए अगर कोई खबर आ भी जाती है तो उसका रिएक्शन हम लोग को ज़रूर देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। रिएक्शन मतलब क्या होगा, अगर मान लीजिए अगर Wipro Infosys ने अगर कोई डिसीजन ले लिया कि वहाँ पे बिजनेस शट डाउन करने का, ठीक है, ये एक्सट्रीम डिसीजन होता है, इतना सिंपल नहीं होता है, तो ऑब्वियसली Wipro एंड Infosys के शेयर्स में हम लोग को गिरावट देखने को यहाँ पे मिल जाएगी, क्योंकि इसी चीज़ के चलते उनको अच्छा खासा रेवेन्यू यहाँ पे होता होगा, तो वो रेवेन्यू हम लोग को हटते हुए देखने को मिलेगा। और जैसे मैंने कहा कि इन झगड़े के बीच में कोई तीसरी बा-, कंपनी बाजी मार के चली जाएगी, वो तो चाहेंगी कि ये जितना हो सके झगड़ते रहे तो किसी और थर्ड पार्टी का यहाँ पे एंट्री हो जाए करके। तो ये चीज़ें फिलहाल तो हम लोग को अभी देखने को यहाँ पे मिल सकती है, तो आप चाहो तो इन कंपनीज को अपने रडार के ऊपर यहाँ पे रख सकते हो। देन दोस्तों जैसे मैंने आप लोगों को कहा कि Canada से रिलेटेड अगर कोई मतलब सबसे बड़ा अगर कोई थ्रेट होगा ही तो वो रहेगा Canada का जो पेंशन फंड का जो इन्वेस्टमेंट है, ठीक है। हमारे अगर 2022 का डेटा की बात करें 21 बिलियन डॉलर के आसपास उन्होंने इन्वेस्ट करके रखा हुआ है एंड वो भी 70 लिस्टेड स्टॉक्स में, ठीक है। अगेन कहना चाहूँगा अनलिस्टेड कंपनीज में भी इनका बहुत कुछ हम लोग को इन्वेस्टमेंट देखने को यहाँ पे मिल जाता है। तो इस चीज़ के चलते अभी 70 कंपनीज आप लोगों को देखने को मिल जाएगी। बहुत सारे मतलब निफ्टी फिफ्टी में जितने भी कंपनीज होंगे उनमें भी हम लोगों को इनका इन्वेस्टमेंट ज़रूर देखने को मिल जाएगा। आप चाहो तो आप, आपके कंपनीज के शेयर होल्डिंग पैटर्न को चेक कर लेना कि वहाँ पे कैनेडियन पेंशन फंड का इन्वेस्टमेंट है कि नहीं, तो इसके चलते भी आपको थोड़ा बहुत अंदाज़ा यहाँ पे आ जाएगा। बट वैसे तो देखा गया तो india तो ग्रोइंग मार्केट है, अगर ये यहाँ पे निकल के एग्जिट यहाँ पे कर लेंगे, ठीक है, तो दूसरे खरीदने वाले बहुत सारे हम लोग को प्लेयर देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं। तो इसमें देखा गया तो नुकसान ज़्यादा हम लोग को Canada का ही होते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। देन अगर देखा गया तो कुछ कंपनीज़ के नाम, मतलब पॉपुलर कंपनीज़ के नाम की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो कोटक महिंद्रा बैंक, ठीक है, उसमें इनका ज़बरदस्त इन्वेस्टमेंट हम लोग को देखने को मिल जाता है। देन जोमेटो की अगर हम लोग बात करें, देन नायका की बात करें, ये तो जस्ट अभी अभी नए नए कंपनीज हम लोग को देखने को मिल रहे हैं, उनमें भी इनका इन्वेस्टमेंट देखने को यहाँ पे मिल जाता है। देन देखा गया तो इंडस टावर में भी इनका इन्वेस्टमेंट हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाता है। देन डिलीवरी की अगर हम लोग बात करें तो ये भी, इनमें भी मतलब जैसे मैंने कहा कि ये लिस्ट बहुत लंबी है दोस्तों, 70 से ज़्यादा लिस्टेड कंपनीज में इन्होंने निवेश करके यहाँ पे रखा हुआ है, ठीक है। तो ये भी एक देखने वाली बात होगी कि इनके ओर से कोई एक्शन होता है भी या नहीं। सो, अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो आपको बताइए अलग अलग मार्केट के एनालिस्ट होते हैं, उन्होंने भी यही कहा है कि अभी अगर इंडियन मार्केट के ओर अगर फोकस रखा जाएगा तो ये भी एक मुद्दा यहाँ पे इसके ऊपर फोकस रखा जाएगा कि ये जो टेंशन यहाँ पे चल रहा है इसके चलते हमारे बाज़ार के ऊपर भी इनडायरेक्टली इफेक्ट थोड़ा बहुत ज़रूर देखने को यहाँ पे मिल सकता है, क्योंकि ये जो इन्वेस्टमेंट वाले जो फंड हम लोग को देखने को मिल रहे हैं बहुत ही बड़े लार्ज इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर है, ठीक है, तो वो क्या सोचते हैं वो एक देखने वाली बात होगी। वैसे तो देखा गया तो इनको तो अल्टीमेटली रिटर्न्स यहाँ पे कमाने होते हैं, ठीक है, एंड इनका जो विजन होता है वो लॉन्ग टर्म का विजन हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाता है। तो शॉर्ट टर्म में पैनिक के चांसेस हम लोग को कम देखने को यहाँ पे मिल सकते हैं, बट फिर भी जैसे मैंने कहा कि सिचुएशन अगर बहुत ही ज़्यादा बैड टू अगर वर्स्ट यहाँ पे हो जाती है एंड इसमें अगर ट्रेड से रिलेटेड भी चीज़ें अगर इन्वॉल्व हो जाती है तो फिर सिचुएशन आगे हम लोग को इस राह पे ऊपर भी जाते हुए देखने को मिल सकती है। सो दोस्तों ओवरऑल अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, ठीक है, अगर मान लीजिए अगर बहुत सारे लोगों ने कमेंट भी किया था कि सर अगर ये Canada वाले ये जो पेंशन फंड है अगर ये बेच देते मान लीजिए तो इसके चलते गिरावट होगी। हाँ डेफिनेटली गिरावट होगी, बट ये गिरावट अगर देखा गया तो एक टेम्पररी गिरावट ही हम लोग को देखने को मिलेगी, सीरियस गिरावट नहीं होगी। क्यों सीरियस गिरावट नहीं होगी? क्योंकि अगर देखा गया तो येस बाइंग करने वाले हम लोग को बहुत ज़्यादा देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं, ठीक है। ऐसी बात नहीं, जैसे मैंने पहले भी कहा है कि india एक इमर्जिंग इकोनॉमी है, ठीक है, इमर्जिंग मार्केट है, हर कोई यहाँ पे, और उन्होंने खुद भी निवेश क्यों करके रखा हुआ है अच्छे रिटर्न्स कमाने के लिए। अभी ये पॉलिटिकली जो चीज़ें यहाँ पे हो जाती है इसमें बिजनेसेस ड्रैग यहाँ पे हो जाते हैं, इसके चलते इश्यूज यहाँ पे हो जाते हैं, ठीक है, तो ये एक मुद्दा हम लोग को देखने को मिल सकता है। तो वो खुद से तो बेचना नहीं चाह रहे होंगे, बट अगर यहाँ पे ये सारी चीज़ें अगर हो जाती है, ठीक है, सरकार के द्वारा वहाँ से, तो फिर अगर वो ऐसा मतलब इस लेवल पे अगर चले जाते हैं तो उनमें देखा गया तो अल्टीमेटली नुकसान उनका ही यहाँ पे रहने वाला है, क्योंकि सबसे बेस्ट अगर कोई रिटर्न देने वाला अगर कोई बाज़ार है फिलहाल तो वो हर किसी को पता है कि भारतीय ही बाज़ार है। थोड़ा उन्नीस बीस हो सकता है, बट अल्टीमेटली अगर चीज़ों की अगर हम लोग बात करें तो इंडियन मार्केट में ही सबसे ज़्यादा रिटर्न्स बनने के चांसेस हैं एंड इसीलिए तो खुद उन्होंने निवेश करके यहाँ पे रखा हुआ है। चाइना की बाजार की बात करें तो वहाँ पे पूरा स्लो डाउन देखने को यहाँ पे मिल रहा है। एंड लार्ज कॉन्टेक्स्ट में अगर हम लोग बात करें, जैसे कि मैंने अभी आप लोगों को बीच में चार्ट भी दिखाया था कि हमारा जो इकोनॉमी है वो अभी फिलहाल हम लोगों को पाँचवें नंबर पे देखने को मिल रहा है और तीसरे नंबर पे आने के लिए ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा क्योंकि जर्मनी और जापान को बीट करना कुछ ज़्यादा टफ नहीं है, बहुत ही नज़दीक हम लोग देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। ठीक है, तो ये जो जर्नी हम लोग को देखने को मिलने वाली, इसमें बहुत अच्छे खासे रिटर्न्स भी बाजार में यहाँ पे बनने वाले हैं। बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार, तीस हज़ार तक भी निफ्टी आराम से हम लोग को आगे आने वाले समय में देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। सो इसमें अल्टीमेटली अगर ये एग्जिट करेंगे तो ये अपने ही पैर के ऊपर कुल्हाड़ी मारेंगे, हम लोग ऐसा भी यहाँ पे बोल सकते हैं। ठीक है, तो बताने का कंक्लूजन क्या है दोस्तों, इस चीज़ के चलते आपको कोई पैनिक करने की यहाँ पे ज़रूरत है नहीं। ठीक है, बस इतना ही यहाँ पे कहना चाहूँगा। सो आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, तो चाहो तो आप इसको लाइक एंड शेयर कर सकते हो। एंड डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में पच्चीस वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट अपने लिंक के थ्रू ओपन किया, प्रॉपरली कमेंट में मेंशन कर देना। तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स मेरे साइड से फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दी जाएंगे ताकि आप शेयर बाजार को आसान भाषा से सीख सको। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।